चले जी, thank you so much for coming back, मेरा राम है सुनील अधिकारी और आप देखरें कॉमर्स पॉइंट कैसा हमेचे लोग सारे, आज का वीडियो अगेन बहुती खास, बहुती स्पेशल होने वाला है, आज के वीडियो में हम कॉस्ट कर्व, जी हाँ, बहुत लंबा, बहुत लंबा चोड़ रेंड तक पढ़ने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को देखना जरूरी है, या फिर आप बच्चों के लिए जनी बच्चों को भी एकनॉमिक्स बहुत हाड लगती है, या फिर ये चेप्टर, जो हमारा कॉस्ट चेप्टर है, चेप्टर एट है हमारा, आप किसी भी बु रखनी या दिमाग में रखनी बहुत जरूरी है, क्योंकि इसी के बेसिस पे हम सारे आज कॉस्ट कर पढ़ने वाले हैं, चलिए, सबसे पहले कॉस्ट कर की टेबिल में, दो पॉइंट मैंने बना रखें, लिख रखा है, शौर्ट रन कॉस्ट कर और लॉंग रन कॉस्ट कर पिछले वीडियो में मैंने क्लियर कर दिया था, शौर्ट रन क्या होता है, लॉंग रन क्या होता है, शौर्ट रन मतलब कम समय के लिए, जहां पर एक फैक्टर फिक्स रखना जरूरी है, बाकी के फैक्टर क्या होते हैं, वेरिबल होते हैं, लॉंग रन में जो फिक्स फै स्लेबस में सिलेबस का पार्ड बनता है लॉंग रन इतना इंपोर्टेंट नहीं है शॉर्ट रन ज्यादा इंपोर्टेंट है तो हम ज्यदा इंकोर्टेंट्स देने वाले हैं। short run को right चलिए short run में तीन concept main है TC का total cost का दूसरा average cost का और तीसरा marginal cost का कौन-कौन से बच्चा लोगों TC, AC और MC simple TC, total cost, AC, average cost, MC, marginal cost अब TC के अंदर भी तीन concept है short run तीन तरह के TC, AC, MC TC और TC तीन तरह का, AC तीन तरह का marginal के अंदर में कोई concept नहीं है यहाँ तक clear हो रहा है, चलिए TC के अंदर तीन concept, पहला TFC, total fixed cost दूसरा total variable cost, हम सब concept को detail में पढ़ने वाले हैं तो चिंता नहीं करनी है, total fixed cost, total variable cost और खुद total cost तीन concept, fixed cost, variable cost और total cost खुद, यहाँ तक clear हो रहा है second, average cost में अगेन तीन concept, same TFC था, यहाँ पर average है तो AFC हो गया TVC था क्योंकि total concept का पार्ट था, अब average concept का पार्ट है तो A, V, C हो गया, average variable cost और खुद average cost यहाँ तक clear हो रहा है, चली, marginal cost का कोई भी पार्ट नहीं है, यह खुदी अपने में खुदी एक पार्ट है हो रहा है बचो, तो यह है हमारे तीन short run के concept long run में, long run total cost, long run marginal cost और long run average cost आता है यहाँ तक बिल्कुल इसी चल रहा है, कोई confusion नहीं, याद करने में दिक्कत नहीं आएगी बहुत ही जल्द मैं आपके notes वगेरा, handwritten notes का arrangement भी कर दूँँगा तो इस channel पे tune in करते रहिएगा चलिए, सबसे पहले total cost curve हम पढ़ लेते हैं क्या पढ़ेंगे, total cost curve, तीन concept, TFC, TVC और TC सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं पुरा बचो clear, short run ले रहे हैं, short run में total cost curve सबसे पहले हम कर रहे हैं total fixed cost TFC, TFC में होता क्या है, total fixed cost, नाम से पता लग रहा है output ले लिया हमने, सबसे जरूरी क्या है, table, table, इसको हम schedule कहते हैं आपकी भाशन में schedule कहते हैं, और TFC हमने ले लिया दिखे, 0, 1, 2, 3, output change होता है, सब अच्चे को पता है total fixed cost change नहीं होती है, तो हमने कोई भी एक value ले ली, value ले ली जो सब में constant हमने रख ले 12, 12, 12, 12, 12, right, 0 से 6 तक लिक लिया सब value 12 में, अब free hand diagram बनाना है, examination में जरूरी नहीं है कि भाई यहाँ पर 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 5, ऐसे बनाना, जरूरी नहीं है पूरे marks आपको rough diagram के भी मिल जाएंगे but make sure you have to label it properly, output, cost, x-axis, y-axis, tfc अब जैसे कि tfc हमारा constant है, तो यहाँ पर, जहाँ पर भी 12 आएगा एक अंदा जिसे हम सीधी line खैचलेंगे, क्योंकि output changes के साथ साथ tfc change नहीं होता है output change हो रहा है, लेकिन tfc change नहीं होता है, am I making sense? कहां तक clear हो रहा है, चलिए, tfc, total variable cost, नाम से बता लग रहा है figures vary होंगे, output same लिया है, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tfc, नाम से बता लग रहा है variable factor है, तो output change होगा, देखिए, 0, output 0 था, यह भी 0, output 1, 19, 16, 18, 22, 30, 42 अब यह continuously बढ़ रहा है, origin से start होकर, origin मतलब 0 से start होकर, यह continuously बढ़ रहा है अदर clear हो रहा है, यहां पर fix नहीं रहाएगा, क्योंकि यह variable factor है, simple as that diagram में देखिएंगे, origin यहां पर 0 है, 0 से यह start होकर, उपर, right, ultra s बोल सकते हो, इसको इसका shape होता है, ऐसा, tvc का shape याद रटना, बच्चो, बहुत जरूरी है, क्योंकि हम scale लेके नहीं बना रहे है जब scale लेके नहीं बनाओगे, तो क्या होगा, shape याद रटना, compulsory या बहुत जरूरी होता है, देखिए, 0 पे start हो रहा है, output और 0 पे ही tvc start होता है, यह ध्यान देना है क्योंकि जो tc होगा हमारा, यहां से उपर से start होगा, दोनों में सिर्फ यही फरक है, shame उसका भी shape यही होगा, tvc और tc में सिर्फ यह फरक होने वाला है, अब देख लेते हैं हम tc का, मतलब इनके बड़े भाई, सबसे बड़े भाई, सबसे चोटा, उससे बड़ा और सबस का डागराम देखते हैं, अच्छा, tc है क्या वैसे, थोड़ा सा formula देखते हैं, tc equals to tfc plus tvc, अभी मैंने क्या कहा जिस अभी आपको, कि tc सबसे बड़ा भाई है, सबसे छोटा, tfc, उसके बाद tvc और tc सबसे बड़ा, तो दोनों को जब add कर देंगे, तो हमारा tc आता ह है, सबसे नीचे, tfc, tvc और फिर उसके उपर tc आता है, पुरा बच्छो clear, तो tc equals to tfc plus tvc, अच्छा, अब numerical questions आते हैं, table वाले questions आते हैं, missing figure वाले, तो फूसते हैं sir, अब tfc का क्या formula बलाओ, भाई इधर का उधर कर लो बस, जैसे कि tfc निकाल ला है, तो tc minus tvc हो रहेगा, as simple as that, कोई confusion, नहीं, चलिए, output ले लिया, tfc ले लिया, tvc ले लिया, और tc ले लिया, simple, tc हम, sorry, tfc हम बना चुके हैं, tvc हम बना चुके हैं, same वही figure ले रहे, same output, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tfc, same, 12 ही ले रहे, और tvc का जो same figure थे, वो same के same हमने उतार दिया है, अब हमें निकालना है, tc, अब ये numerical questions के लिए भी हमें याद रखना है, कि दोनों को add कर दीजी, कुछ भी दिमाग नहीं लगा रहा है, simple sa addition है, दोनों को add करके सामने लिखना है, दोनों को add करके सामने लिखना है, ये आगया हमारा tc, tc कैसे आता है बच्छो, tfc plus tvc, tc आ जाता है हमारा total cost है, fixed और variable को add कर देंगे, तो हमारा tc आ जाएगा, दोनों figures को add करेंगे, तो tc आ जाएगा, अब tc जैसे मैंने बोला बड़ा भाई है, तो tfc इधर, tvc इधर से, और tc सबसे उपर, क्या होगा, tc सबसे उपर जाएगा, पुरा बच्छो clear, तो ये हमारा tc सबस average cost को उपर, हमने short run जल रहा है, total cost complete कर लिया है, average cost में आते हैं, ac में, ac में again same concept, afc discuss करेंगे, फिर avc और फिर ac, खुद, सबसे पहले afc discuss करते हैं, average fixed cost, चलिए afc समझने से पहले, सबसे पहले उसका formula देखते हैं, क्यों, formula से पूरी picture clear हो जाएगी, right, afc equals to tfc upon q, right, तो हमें total का fixed, tfc, तो tfc क्या आ जाएगा, उपर आ जाएगा, और q upon output, नीचे आ जाएगा, तो हमारा, abc average ऐसे निकलता है, total upon, number of, जो भी output होता है, यहां पर भी same concept apply होगा, tfc upon q, अब देख लेते हैं, output हमने same लिया है, tfc same, वही 12, 12, 12, हमने पूरी, roughly है, वही चीज़ हम निकलेंगे, afc, afc कैसे निकलेगा, tfc upon q, इस figure को, सामने माला कैसे आया, इस figure को, divide by 0 करेंगे, तो infinity में answer आगा, infinity हमने बना लिया है, अब 12 upon 1, 12 आ जाएगा, 12 upon 2, 6 आ जाएगा, 12 upon 3, 4 आ जाएगा, ऐसे ही हम सारे figure निकाल लेंगे, यहां तक कोई confusion, बच्छा लोगो, हो है, बिल्कुल easy, कोई भी difficulty नहीं है, simple भाष हमें समझ रहे हैं हम, चलिए, output आ गया, tfc समझ में आ गया, afc हमने find out कर लिया है, diagram देखें, तो diagram बनेगा, इसका eat का चांग, नीचे की तरब बनेगा, इसका right, तो यहां पर सीधा सीधा यह नीचे की तरब बनेगा, freehand diagram बिल् last में, average cost क्या है, वो भी हम देखने वाले, चलिए, चलिए, अब सीधा आइए, board पे, अब देख लेते हैं, abc, हमने afc देख लिया है, बिल्कुल concept clear हो रहा है, कोई confusion, नहीं हो रहा है, चलिए, avc देखते है, avc का formula, total के basis पर ही, जहां पर हमने afc निकालते वक, tfc अपॉन क्यों रखेंगे, simple as that, कोई confusion, बहुत ही simple concept है, चलिए, output same, अब हम निकालना है, avc, जरुवत है, tvc की, tvc हमने same, जो हमने निकाला था, same, वो ही ले लिया है, कोई भी confusion नहीं करी है, अब avc कैसे निकलेगा, सीधा simple सा, divide करके, 0 upon 00, 1, 9 upon 1, 16 upon 2, 18 upon 3, 22 upon 14, जो भी answer है, सामने ल avc को divide करना है, output से जो भी answer आता है, सामने लिखना है, और है बच्चो clear, diagram में देखते है, diagram में चांद बनेगा, ईद का चांद बनेगा, avc का थोड़ा सा नीचे बनेगा, difference समझ लेना, ac में, और avc में, चांद उपर, चांद नीचे, और concept वही है, छोटा भाई, उससे बड average variable का, सबसे उपर, ac का, यहां तक clear हो रहा है, yes or no, चलिए, यह हमारा diagram मनेगा, simple सा, sober सा diagram, अचा, formula याद रखेंगे, numericals के लिए, numericals भी आ सकते हैं, आपके examination में, और missing figure वाले table वाले आ सकते हैं, बात में भी हम करा देंगे, जब numericals वगरा देखेंगे, national income वगरा, macro भी करनी अभी याद है आपको, yes, चलिए, average cost, ac, last में सबसे बड़ा भाई, afc, avc और ac, चलिए, average variable cost, अब जब हमने, afc, tfc के basis पे निकाला, avc, tvc के basis पे निकाला, तो ac हम, tc के basis पे निकालेंगे, simple as that, तो ac का formula, tc upon q, ac का formula, tc upon q, output चाहिए, tc चाहिए, tc कैसे आएगा, जो हमन अभी निकाला था, same, वही हमने, tc रख लिया है, simple सा, 12 upon 0, infinity में answer आएगा, 21 upon 1, 28 upon 2, 30 upon 3, जो भी answer आएगा, सामने लिखते जाहिए, diagram की तरफ बढ़ेंगे, heat का चाहिए, थोड़ा सा, avc से उपर बनेगा, यहाँ तक clear हो रहा है, नीचे output, यहाँ पर आप नाम भी लिख स revenue पढ़ रहे हो, तो revenue लिख दो, पूरा बच्चो clear, तो यह था हमारा AC का diagram, अब करते हैं हम, marginal cost के अंदर कोई चीज आती हैं, तो simple सा marginal cost देखने वाले हैं, हम अच्छी तरह के से, चलिए, चलिए जी आजए यह, last concept की तरह बढ़ रहे हैं, आज हम, right, और उम्मीद करता हू तो भईया, इतने easy तरह के से, शायद ही पढ़ायोंगे, अगर मैं सही हूँ, तो please comment करके बताइएगा, कि cost curve समझाने का तरीका, या economic समझाने का तरीका मेरा आपको कैसा लग रहा है, और next videos जो आने वाले हैं, उसके लिए excited हैं या नहीं है, चलिए, start करेंगे marginal cost curve, जिसको ह MC बोलते हैं, simple सी भाषव में, दो formula है, याद रखने, MC जो है, हम TVC के basis पर भी निकाल सकते हैं, और normally TC के basis पर तो निकाली सकते हैं, change in TC upon change in Q, क्योंकि marginal cost क्या होता है, पहले बताया है, मैंने marginal cost क्या होता है, addition to total utility, मतलब, total utility में जब एक unit add-on हो जाती है, तो उसमें क्या क्या changes आते हैं, किसमें, total cost में, उसको हम marginal cost कहते हैं, तो change in TC upon change in Q, change in कैसे निकालते हैं, वो सब समझाने वाला हूँ अभी में, या फिर change in TVC upon change in Q, यहाँ तर clear हो रहा है, चलिए, output सबसे पहले same वो ही है, TVC same वो ही है, TC, आपको तो अभी तरह रट गए होंगे number भी, रटने ही ह हैं, जब आप schedule या diagram बनाते हैं, table बनाते हैं, तो भाई, कोई चीज़े रटनी पढ़ती है, वो चीज़े आपको easily रट जाएंगी, और उसके basis पर अगर आपको formula से answer निकालने आते हैं, तो बहुत अच्छी बात है, देखे, MC निकालते हैं, TC के basis पर, देखे, change in TC upon change in Q, कोई gap नहीं है, कोई difference नहीं है, gap होता है 1, 6, 8, 12, 20, दिक्कात आती, वहाँ पर difference निकालना पड़ता, यहाँ पर difference निकालने के जरूत नहीं है, simple सा हम तो TC जो है, TC जो है, उसका क्या ले लेंगे, difference ले लेंगे, TC का simple सा difference ले लो, पहला nil आ जाता है, nil ही आता है, याद गया, 22-18, 4 आ गया, 30-22, 8 आ गया, 42-30, 12 आ गया, यहाँ तक clear हो रहा है, yes or no, simple सी trick क्या है, change in TC upon change in क्यों निकालना था, change कैसे निकालते है, new minus old, new minus old, 0, 9, 16, यह value निकाल रहे हैं, तो new क्या होगा यहाँ पर, पहले तो nil आ जाएगा, क्योंकि 0 unit आ पर 0 होता है, new 9 है, new minus old, 9 minus 0, इस unit को निकालने के लिए, यह निकालने के लिए, new क्या होगा, 16 minus 19, इस unit के लिए 18 minus 16, 22 minus 18, 30 minus 22, 42 minus 30, horizon, as simple as that, कोई confusion, कोई doubt, simple सा minus करना है, yes or no, चलिए, MC आ गया है, MC कैसे बनेगा, diagram बनेगा, U-shift बनेगा, इसका थोड़ा सा, इस direction में थोड़ा सा उपर आएगा, output वही है, cost वही है, x-axis और y-axis, कैसा रहा, बिल्कुल simple, short run के concept, बहुत important examination के लिए, पूरा cost curve आ सकता है, school में है, 6 marks, 8 marks में आ सकता है, college में, B.com, या B.B.A. 1st year में, 2nd year में, 20 marks में भी आ सकता है, cost curve आपका पूरा, especially short run का, तो आपको meaning समझानी है, formula देने है, table बनानी है, diagram ब 3-4 page भड़ जाएंगे, और आप easily score कर पाएंगे, और बच्छो क्रियर, long run cost curve इतना important नहीं है, इसलिए हम unnecessary चीज़े नहीं कराएंगे, जो आपके लिए feasible है, examination में जो चीज़ आता है, हम वो करा लेंगे, फिर भी आपको लगता है कि sir, हमारे तो स्रिवस में है, exam में भी आय simple, जितना simple रखस को उतना simple भाशन में आपको समझाया है, कैसा लगा वीडियो, comment करके जरूर बताएगा, और इस वीडियो को फैला दीजिए, हर एक उस बच्चे तर, जो economic से डड़ता है, economic सीखना जाता है, free में, हर वीडियो आपको free of cost देने वाला हूं, कोई charges नहीं, दूलिएगा, अच्छा लगा वीडियो, ऐसे ही वीडियो future में भी चाहते हैं, चैनल को subscribe करना पड़ेगा, I hope so, आप कर देंगे, notification bell को भी click up कर देंगे, next वीडियो का suggestion, comment box में type कर सकते हैं, मुझे अगर follow करना है, various social media platform पे तो सबके link आपको description मिल जाएगे, चलिए, next वीड में relationship, examination में आता है, हम वो देखने वाले हैं, प्लस AC और MC के पीच में क्या relationship होता है, वो हम देखने वाले हैं, तो बहुत ही खास, जरूरी, important और exam oriented होने वाला है, next वीडियो, तो उमीद कर रहा हूं, आप आएंगे, जुडेंगे, और हम enjoy करेंगे, the subject called economics school, right, जब तक, करते रहे हैं, क्योंकि आपका भी दिन आएगा, thank you so much.